कुम्ब राशी इतिहास लिखने में कलम की नहीं होसलों की जरूरत होती है अब आप भी अपना इतिहास रचाएंगे नमस्कार दोस्तो जाए भोलेनाद दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं कुम्ब राशी के बारे में कुछ अलग चीजों के बारे में बात करने वाले हैं आप भी अपना इतिहास लिख पाएंगे विस्तर से इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिजना करें अंतर तक जरू देखें और हमारे चैनल ट्रेंडिंग रशुबल को सब्सक्राइब जरू कीजए तो चले जानते हैं कुम रशी के बारे में दोस्तों खैली पुलाव पकाने में वक्त जाया ना करें सारतक कामों में लगाने के लिए अपनी उर्जा बचा कर रखेगा व्यापार में अच्छा खासा मुनाफ़ा होने के संबोना बन रही है आप अपने बिजनेस को नई उन्चें दे सकते हैं आपका अडियल रवया घर पर लोगों की दिलों को चोट पहुंचा सकता है यहां तक की नजदी की दोस्त भी आहत हो सकते है आप अपने प्रेमी के साथ कही गुमने का प्लैन बनाएंगे लेकिन किसी जरूरी काम के आने की वज़े से यह प्लैन काम्याब नहीं हो पाईगा जिसके वज़े से आप दोनों के बीच कहा सुनी भी हो सकती है लोग आपको अपने बढ़िया काम के लिए कारिक शित्र में पहुचानेंगे दोस्तों जब आपको लगता है कि आपके पास घर वालो या फिर अपने दोस्तों के लिए टाइम नहीं है तो आपका मन खराब हो जाता है आज भी आपकी मन स्तित्य ऐसी हो सकती है दोस्तों जीवन स्ति के साथ हस्ते खिल खिलाते हुए हर पल के मज़े लेते हुए आप महसुस करेंगे कि आप किश्वरा वस्ता में लोड़ गए है अब बात करते हैं आपका सामने सर अशिपल के सर हैगा उसके बारे में आपको अपनी किस्मत का भरपूर साथ मिलने वाला है आपके काफी लंबे समय से अटके हुए काम पूरे हो जाएंगे आपकी अधूरी मनो कामना पूर्ण होनी की संबोना बन रही है घर परिवार में सुक शैंती बनी रहीगी परिवार के सदोसों के साथ और धार्मिक स्तल की यातरा का प्रोग्रेम भी बना सकते हैं मासिक चिंता दूर होगी आप अपने लक्ष को प्राप्त करेंगे करियर में तरक्की के नए नए मार्गा खुलेंगे बिजनेस के लिहाज से की गई यातराईं आपके लिए लबकरी सिद्ध होगी दोस्तों के साथ गुमने फिरने की योजरा बन सकती है अर्थी स्थिती में मजबुती आईगी तो चले अब बात करते हैं कौनसे बातों का ध्यान आपको रखना है उसके बारे में आपका दिन परिवार के लिए नई खुशियां लेकर आया है शादी शुदै जिन्दगी में मदुर्ता बढ़ेगे अगर आप कोई बड़ा निवेश करने की योजना बना रहे हैं तो अनुभवी लोगों से सलहत जरूरी जीगा गुपत श्चत्रो आपको परिशान करने की कोशिश करेंगे परण तो वह सपल नहीं हो पाएंगे पती पतनी एक दुसरे की बहुनाओं को समझेंगे आप अपनी वानी की मदूर्ता बनाय रखें क्योंकि यही आपको मान सम्मान दिलाएगे विद्यारतियों का मान पढ़ाई लिखाएं में लगेगा किसी परतिवगीता परिक्षा में अच्छा नतीजा मिलने के योग बने हुए है अनबहु लोगों के साथ उठना बैटना रहीगा तो चले अब बात करते हैं कि इतिहास लिखने में कलम नहीं तो हवसलों की जरुवत होती है ऐसा आम नहीं क्यों का विश्टार से जैनेंगे आप यह अपना इतिहास रचा पाएंगे आने वाले दिनों में आप अपने आपको एक अलग लेवल पर देखेंगे आप अपने आपको अलग तरीके से लोगों के सामने पेश करेंगे साथ इसाथ आप अपने जीवर में एक अलग ही स्टेश पर होंगे अलग ही लेवल को आप अप अपसिल कर पाएंगे जिसे कि पूरा समाज, परिवार के लोग, आपके दोस्त, जो भी है आपको जो जो लोग पहंचाते हैं, वे आपकी जो की तारीफ कर सकते हैं दोस्तों आपने कामिया ऐसा करेंगे कि जिससे कि आपका नाम होगा और जो नाम होगा तो आप बस देखिए आने वाली दिनों में आप भी अपना कुछ अलग ही इतियास लिख पाएंगे तो जो जले आप बात करते हैं आपका धनर रशिपल के सा रहेगा उसके बारे में उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल ट्रेंडिंग रशिपल को सब्सक्राइब नहीं क्या हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरू किजेगा साथ इस वीडियो को लाइक किजेगा और शेर किजेगा और अगर आपके जीवर में कोई प्रॉब्लेम चल रही है या फिर कोई परेशानी आपको बार-बार सता रही है उसका अगर हल जो तीशास्तर के अनुसार और कुंडली के आदर पर जानना चाते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं दोस्तों इस वीडियो में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर दिया गया है उस नंबर पर कॉल करें आतो वाटसप मेसेज करें हमर तरफ से रिपलाई जड़ से मिल जाएगा और आपके सबी प्रॉब्लम परिशानियों का समधान भी किया जाएगा तो चले जानते हैं आपका धनर अशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में करियर या फिर आपकी करांग इस समय आपकी प्रात्मित का रहेंगे आप महतो कांग्ची हैं और आपके इसी गुण से आपकी कम्पनी को फायदा भी होगा परिवार या फिर भाई बहन की परिशानियों से आप स्वय को आज दूर रखना चाहेंगे यातरा की योजनाओं में विलंभ हो सकता है आपके मन में इस समय और संतोष की भावना घर कर गई है और इसको लेकर आप कुछ नहीं कर सकते हैं बस शांत रहेगा आपको ऐसा भी लग सकता है कि आपका अपनी जिन्दगी पर नियंत्र नहीं है अपनी विचारों को व्यक्त करे तब ही लोग सुनेंगे हमेशा खुद को बदलते रहे क्योंकि बदलाव ही आपकी सपलता की निशानी है और इस संसार का नियाम है जो व्यक्ति अपने आप में बदलाव करता रहता है जो इस जीवन में परिवर्तन करता रहता है वही अपने जीवन में आगे बढ़ता है वही सपलता की हर एक सीड़ी चड़ता रहता है तो चले बात करते हैं आपका करियर राशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में जो लोग सेवाक्षेत्र में हैं वे अपनी आयमें बड़ोतरी की उम्मिद कर सकते हैं हाला की अगर ऐसा नहीं होता हैं तो आप खुल कर अपनी विचारों को हवाज दे और ये निश्चित रखे की इसी सुना जाए काम का बोज जो दिन के मध्य में उंचा रहेगा परन्तु उम्मिद है की दिन के अंध तक वह काम होगा आप अपनी एक सुरक्षित भविशे के लिए एक विमा पॉलिसी में खुद को पंजी कुरूत कर सकते हैं आपको अपना कठोर और मजा की अदुर्ष्टी कोन को बदलने की ज़रूरत है बैतर होगा कि आप लोगों की भावनाओं से संबंद स्ताफित करें और साथी साथ जानने की कोशिश करें कि वे क्या चाते हैं और कौन सा रास्ता उन्होंने अपनाया है ध्यान देने योग या बात है कि आपको समझना होगा कि चीजे कैसे कारे कर रही है बजाए कि आप अपना तरीका अपने सरकर्मियों पर थुपे लगर अशिपल की बात करें तो आपका पार्टनर कुछ अजीब सा व्यवहार करते हुए अजीब सी मांगे रखेगा जिसके पीछे उसके तरक भी अजीब होंगे यह समय एक्स्परिमेंटल और कुछ रोमांच कामों के लिए बहुत अच्छा है हलाकि जहां तक आपके संब्द का सवाल हैं आप हमेशा एक गंबिर आदमी रहे हैं आपको अपने अति गंबिर प्रवरुत्ति को छोड़कर अपने अंदर के बच्चों को मज़े लेने की छोड़ देनी होगी इससे आपका तनाव भी काफी हद तक कम हो जाएगा दोस्तों आखिर में बात करते हैं आपका स्वास्तराशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में आपको यह बात समझ आ जाएगी कि केवल जीवन शेली में छोटे छोटे बदलाव लाने भर से ही आप अधिक खुशहाल और स्वास्त जीवन बिता सकते हैं जिस आदत के बारे में आप जानते हैं कि यह आपके स्वास्त के लिए नुक्सान दायक हैं तो उसे आजी के दिन छोटे जीगा आप अपने भीतर उसे उड़ने की ताकत मुसस कर सकते हैं अगर आप पहले से ऐसी कोई आदत छोड़ चुके हैं तो अब आपको इन जो कि जोतीश, पंचांग, मानताओं और धर्मकरंतों से दी गई हैं हमारा उद्देश महत सूचना पहुंचारा है आप इसे सूचना है तो लिजी का इसके अतरीक्त अगर आप मानते हैं अपनाते हैं और इनका उप्योश भी करते हैं तो इससे पहले अपने नजदी के के बारे में पहले से अनुमार लगा सकते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरू किजिएगा आज की सुटों में बस इतना ही मिलते हैं नवड़ों के साथ धन्यवाद